हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं पाच मिनट में बनने वाली खटी मिठी कद्दू की सबजी तो इसके लिए सबसे पहले हम कद्दू लेंगे जितना बनाना है उसका बीज वाला पार्ट हम असका हटा देंगे और इसके पीछे जो है ग्रीन कलर की स्किन रहने दें मेठी दाना और जीरा भूनने के बाद हम इसके भी अच्छे से बूने के बाद जो कद्दू हमने साफ करके काटके रखा है उसे भी मिक्स कर देंगे इस मसाले में अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम इसमें एक चमच आमचूर एड़ करेंगे एक चमच आमचूर की जगे आप कच्छी आमी भी कसके डाल सकते हैं और इसके बाद एक टुकडा हम गुड कर डालेंगे इसमें चीनी भी डाल सकते हैं आप और इसके साथ ही दो चम्मच हम इसमें पानी डाल देंगे ताकि ये मसाले गोडु सब अच्छे से मिक्स हो जाएं और फिर इसके बाद कुकर बंद कर देंगे और इसमें एक विसल के बाद 10 मिनट सिंपर रखकर हम कुक मारी पंकिन की तायार है और इसके बाद इसे बनाईए और खिलाईए बहुत ही टेस्टी लगती है ये सबजी